अलवर की ही एक सीट है बानसूर, जहां पे कि यहां पे भी बागियों की चुनौती है और चुनौती ये है कि किस तरह से BJP और Congress ऐसे बागियों से निपटेगी। बानसूर जो है अपना अलग, अपनी अलग संस्कृति के लिए जाना जाता है और यहाँ की जो संस्कृति है वहाँ पे अहिरावल सांस्कृतिक क्षेत्र का ये एक तरह से हिस्सा है और केंद्र रहा है। यहाँ पे एक मशहूर किला भी है। तो इस सीट पे त्रिकोणीय संघर्ष की स्थिति इसलिए बन रही है कि भाजपा वो Congress को निर्दलीय Devi Singh टक्कर दे रहे हैं। भाजपा प्रत्याशी mahendra yadav नया चेहरा है, वहीं Congress की shakuntala yadav और Devi Singh लंबे समय से यहाँ पे सक्रिय रहे हैं। तो भाजपा ने उतारा महेंद्र सिंह यादव को, Congress ने शकुंतला रावत को और निर्दलीय Devi Singh हैं वो एक तरह से BJP के बागी हैं और वही जो है चुनौती पेश कर रहे हैं। अब यदि 2013 की बात करें तो 2013 के चुनाव में शकुंतला रावत जो है Congress की हैं, वो उन्होंने जो है इकहत्तर हज़ार वोट लेकर के यहाँ पे जीत हासिल की थी और रोहितास कुमार जो है BJP के वो दूसरे नंबर पे रहे थे। जबकि 2008 के चुनाव में रोहितास कुमार जो है यहाँ से शकुंतला रावत को हराने में कामयाब हो गए थे। यानी कि कुल मिला जुला करके एक बार BJP और एक बार Congress यहाँ पे जीतती रही है ले और बागियों के इसमें महत्वपूर्ण भूमिका रही है। तो इस बार भी बागी जो है BJP के लिए जो है नाक में दम कर रहे हैं और ये उन कुछ सीटों में शामिल है जहां पे कि बागियों के डर से दोनों दल जूझ रहे हैं। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल InKhabar और उसे सब्सक्राइब कीजिए।